बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सामीन, मैं डॉक्टर draslamnaveed। मेरी वीडियो एजुकेशनल पर्पस, मैं अल्टरनेटिव मेडिसिन में सेक्स सेक्सोलॉजिस्ट हूँ। पैंतीस साल से ज़्यादा मेरी प्रैक्टिस है इसी शोबे में। आप मेरी वीडियो पहले भी सुनते रहते हैं। आज जो ज़िक्र करूँगा वो है मर्दाना अमराज का self test part two. Part one मैंने सिंपल टेस्ट बताया था, अब हम पार्ट टू की तरफ आते हैं जो एडवांस टेस्ट होते हैं उसके लिए। अमूमन जो हमारे यहाँ हमारे मुल्क में इलाज किया कराया जाता है वो बग़ैर टेस्टों के किया जाता है और बग़ैर तशख़ीस किए हुए रैंडमली दवाएं कुछ नेट पे ख़रीदी जाती हैं और फिर वो बाद में दवाएं बची हुई या ख़ाली डब्बियाँ मेरे यहाँ फेंक के जाते हैं जब आते हैं तो। तो इसलिए मेरी कोशिश है कि लोगों को ये रहनुमाई दी जाए, अवेयर किया जाए कि वो इस तरह से दवाएं खा के अपने जिस्मानी जिस्म को नुकसान ना पहुंचाएं। वो पहले किसी क्वालिफाइड डॉक्टर से तशख़ीस करवाएं कि है क्या, वजह क्या है। तो सिंपल टेस्ट तो मैंने पार्ट वन में बयान कर ही दिया था। अब आ जाते हैं इसके अगले उस पर। अगर इससे काबिल इत्मीनान हल मिल गया जो पहला पार्ट वन था तो ठीक है, वरना अगर किसी को फिर भी शक हो कि उसका मसला जिस्मानी है तो वो ऑनलाइन मशवरे के लिए भी राब्ता कर सकते हैं। डॉक्टर के मशवरे के बाद आप अपने शहर से भी टेस्ट करवा सकते हैं और इलाज भी तजवीज़ करा सकते हैं। अगर कोई ऑनलाइन मशवरा फ़ीस जो कि पच्चीस सौ रुपये है अफोर्ड नहीं करता तो मुंदरजा ज़ैल अलामात की बुनियाद पर आ, ये टेस्ट ख़ुद ही करवाएं। मैं इसकी डिटेल बता दूंगा और फ़ीस सिर्फ वन थाउजेंड होगी और टेस्ट रिज़ल्ट सेंड करके दवा तजवीज़ करवा सकते हैं। अपने शहर से ही टेस्ट करवाएं, मुझे व्हाट्सअप कर दें। तो चूँकि इसके तकाज़े हो रहे हैं कि जी ऑनलाइन कंसल्टेंसी जो नहीं पहुंच सकते तो वो उनकी क्या हेल्प कैसे होगी। तो ये एक फ़ॉर्म है, ये डाउनलोड करेंगे। ये फ़ॉर्म उस पर मेरी वेबसाइट पे आपको मिल जाएगा। आ, सेल्फ टेस्ट के नाम से, सेल्फ टेस्ट एडवांस के नाम से ये मिल जाएगा। तो वो फॉर्म फिल करके और उसी पे नेट पे ही फिल करना है और नेट पे ही सेंड कर देना है तो आ जाएगा। उसको देखते हुए फिर जब आपसे अपॉइंटमेंट लेंगे तो उसमें फिर जो गुफ्तो शनीद होगी, मेरे सामने आपकी हिस्ट्री मौजूद होगी, मज़ीद सवाल करने होंगे वो भी कर लेंगे, तो फिर आपको मैं आ, कोई तजवीज़ दे सकता हूँ, एडवाइज़ कर सकता हूँ। ये फॉर्म आप वहाँ देख लीजिएगा और इसमें भी फॉर्म शो हो जाएगा, वीडियो में भी फॉर्म शो कर देंगे, लेकिन ये सिर्फ फॉर्म ज़ाहिर है वीडियो में फॉर्म फिल तो नहीं हो सकता, तो वो वेबसाइट पे ही जाके फिल होगा, तो उसमें ये चीज़ें आ जाएंगी। मसलन उस फॉर्म में आप देखें, नाम है, उम्र है, कद है, फ़ोन है, वज़न है, घर वालों शादी शादीशुदा हैं, गैर शादीशुदा हैं, कब से शादीशुदा हैं, बच्चे कितने हैं, हम बिस्तरी कितने दिन बाद हो रही है, मिलने की ख्वाहिश कैसी है, वज़ू में तनाव कम है, कभी कभी कम है, बिल्कुल नहीं है, शादी से पहले कोई तजर्बा कामयाब हुआ है या नाकाम हुआ है, शादी से पहले मुश्तज़नी पे क्या रिस्पॉन्स था, शादी से पहले मुश्तज़नी पे टाइम क्या था, शादी के बाद टाइम कितना लगता है, कौन सी प्रॉब्लम है, कब से है, हम बिस्तरी के दौरान तनाव ख़त्म तो नहीं हो जाता, तनाव पूरा आता है और दखूल के बाद ख़त्म या कम हो जाता है, वज़ू पर हादसाती तौर पे कोई चोट तो नहीं लगी, क्रिकेट बॉल वगैरह, उसकी तफसील है। तो ये ये सारी चीज़ें फॉर्म फिल करने के बाद ये मुंदरजा ज़ैल टेस्ट हैं जो बेसिक तो सबको करवाने हैं, वो टेस्ट इसमें दिए हुए हैं, आ, आप उससे देख लेंगे जाके पेज पे, फॉर्म पे, वेबसाइट पे, sexologist Pakistan dot com. Serum testosterone है, सीरम प्रोलैक्टिन है, विटामिन बी ट्वेल्व है, हाइड्रोक्सी डी थ्री है, आर एफ टीज़ और एल एफ टीज़ है, फोलिक एसिड है, सीरम कैल्शियम है और यूरिन डी आर है। अगर किसी का वज़न ज़्यादा है, खाने बाहर के खाता है, ब्लड प्रेशर है, तो 12 घंटे खाली पेट रह के ये फास्टिंग लिपिड प्रोफाइल भी करवानी है। और अगर ख़ुद को या वालदैन को फैमिली में किसी को शुगर है तो फिर H B A one C भी साथ करवानी है। और अगर वज़न बहुत ज़्यादा है या बहुत ज़्यादा कम है तो फिर थायराइड प्रोफाइल भी करवानी है। और अगर किसी को बहुत टेंशन है, उसका जॉब टेंशन वाला है, या वो वैसे किसी कोई मुकदमा बाज या बहुत सारी टेंशनें होती हैं, तो कोई टेंशन है तो वो फिर साथ उसके सीरम कॉर्टिसोल भी करवा लेगा। और अगर किसी को जरियान के कतरे के का शक है तो हो सकता है वो इन्फेक्शन भी हो, वो उसे समझ रहा हो, तो तब वो यूरिन डी आर करवा लेगा और यूरिन यूरिन सी एस करवा लेगा।
और इसी तरह अगर एहतलाम बहुत ज़्यादा होता हो तो एहतलाम वैसे तो नॉर्मल होता है, लेकिन अगर किसी को बहुत ज़्यादा हो रहा है तो फिर वो स्टूल डीआर और यूरिन डीआर ये दोनों करवा लेगा। और अगर किसी को औलाद नहीं हो रही है तो पाँच दिन की हम बिस्तरी से नागा करके वो सीमेन एनालिसिस करवाएगा और F S H serum F S H भी करवा लेगा। इसी तरह अगर किसी को सुरत अंजाल है यानी प्री मेच्योर इजैकुलेशन या रैपिड इजैकुलेशन है, तो वो जिसे ज़कावत हिस्स भी कहते हैं, टाइम की कमी भी कहते हैं, वो बेसिक टेस्ट के साथ साथ सीरम कॉर्टिजोल कराएगा और उसके साथ 24 hour urine for five H I A वो करवाएगा तीन दिन के प्रोटोकॉल से। ये जो मैं अजाफी चीज़ें बता रहा हूँ ये उन बेसिक टेस्टों के बाद हैं, यानी बेसिक टेस्ट तो कराएंगे कराएंगे, उसके साथ फिर ये जो जो निशानियाँ मैं बताता जा रहा हूँ ये एक एक टेस्ट या दो दो टेस्ट फिर एक्स्ट्रा करवाएंगे वो, ठीक है। तो ये उन्हें भी करवाना चाहिए ये टेस्ट जो आखिर में मैंने बताया है, सीरम कॉर्टिजोल और यूरिन फाइव एच आई ए ए, ये जिनको डिप्रेशन या कोई टेंशन की दवा खाते हों उन्हें भी ये टेस्ट करवाना पड़ता है। या रिट्रोग्रेड इजैकुलेशन है, यानी हम बिस्तरी करते करते थक जाते हैं, खारिज नहीं होते, वो उनको भी ये टेस्ट करवा लेना चाहिए। तो इस तरह से अब आते हैं एडवांस टेस्टों की तरफ जो तीन मेजर सिस्टम में मैंने बताए थे। तो ये तो लैब के हवाले से थे। अब आ जाते हैं ये टेस्ट दिमाग के जिनसी ख़यालात के नतीजे में जनरेट होने वाले न्यूरोट्रांसमीटर जो दिमाग से कमर और कमर से उज़ू तक ख़ास पैगाम रसानी का रोल अदा करते हैं, तनाव पैदा कर करते में मदद देते हैं, मुसलसल तनाव कायम रखने में मदद देते हैं। वो टेस्ट हो जाता है कि ये कितने हैं सिग्नल, आपके सोच के सिग्नल जो आप के आ रहे होते हैं, वो वो ट्रांसमीटर लुत्फ़ की इंतहा पर मनी की थैली को झटका देने वाले वो भी इसमें टेस्ट हो जाते हैं, जो इजैकुलेटरी डक्ट और प्रोस्टेट को झटका देते हैं, उसकी तहरीक दे के खारिज करवाते हैं, पेल्विक फ्लोर मसल को वो झटका देते हैं तो तभी तो वो खारिज होता है ना। तो ये दोनों हो सकते हैं, यानी सिग्नल जो इरेक्शन करने में मदद देते हैं और वो अभी आपको ये तस्वीर में नज़र आएंगे, ये सिग्नल उसमें आप देखेंगे। अच्छा, ये देखें, होता ये है कि जब इंसान सोचता है किसी पार्टनर के हवाले से, उस देखता है, सोचता है, बात करता है, टच करता है, तो यहाँ सिग्नल बनते हैं। ये ये सिग्नल जनरेट होके आते हैं थ्रू स्पाइन। ये जितने बेहतर आएंगे उतना ही इरेक्शन बेहतर होती जाएगी। अगर ये सिग्नल किसी वजह से कम हो जाएं तो ये भी कम हो जाएगा, और कम हो जाएंगे तो और कम हो जाएगा। तो इस तरह से ये टेस्ट भी यहाँ पे हो जाता है। इस टेस्ट में ये पता चलता है कि आपका आपका जो इरेक्शन ट्रांसमीटर हैं वो कितने हैं। अगर इरेक्शन ट्रांसमीटर कम होंगे तो इरेक्शन भी कम होगी, और इरेक्शन ट्रांसमीटर आए तो लेकिन बीच में शॉर्ट हो गए तो इरेक्शन कम कम हो जाएगी। तो ये तो हो गई इसकी जो इरेक्शन ट्रांसमीटर है। अच्छा, ये जो मैंने बताया है कि रगें रगों का टेस्ट, अब वो रगों का टेस्ट कैसे होता है कि ये जो तस्वीर में आप देख रहे हैं, पहले तो ये सिग्नल आते हैं, सोच आती है, वो सोच स्मूथ मसल को रिलैक्स करते हैं तो खून भरना शुरू होता है। ये कट सेक्शन देख रहे हैं, ये खून भर रहा है और ये फूल रहा है। जैसे जैसे खून भरेगा ये फूलता जाएगा, तो टाइट होता जाएगा। आखिर ये खून कहाँ से आता है? ये है रग, ये रग यहाँ से लेके आई, इसने भरा, ये 35 cm पर सेकंड का प्रेशर लेके आएंगी तो इरेक्शन पूरी होगी। अगर ये कम लाएंगी तो ये कम रहेगा, और अगर सख्ती कम होगी, और अगर ये जो इसमें ये जो अब बैठ रहा है, ये क्यों बैठ रहा है कि ये जो रग है इसकी, ये ब्लू वाली, ये वापस जाने से रोक नहीं सकती, यानी इसके वाल्व कमज़ोर हो जाते हैं और ये खून ज़्यादा वापस चला जाता है। 5 cm पर सेकंड से ज़्यादा वापस नहीं जाना चाहिए। अगर ये 6 या 7 या 8 या ऐसे ज़्यादा वापस चला जाए तो वो सस्टेन नहीं रहता, वापस डाउन हो जाता है, ढीला हो जाता है, या दाखिल करने से पहले ही ढीला हो जाएगा या दाखिल करने के बाद ढीला हो जाएगा। तो ये फिर ये टेस्ट यहाँ हो जाता है, एक इंजेक्शन लगता है, पाँच मिनट में पूरी फुल इरेक्शन हो जाती है, खड़ा हो जाता है, और वो फिर खड़ा ही रहता है, आधा घंटे से पहले बैठ नहीं सकता, और उसे बैठना भी नहीं चाहिए। किसी किसी में तो घंटा भी और डेढ़ घंटा भी और दो घंटे भी लग जाते हैं। तो लेकिन टेस्ट तीस मिनट का होता है मैक्सिमम। तो वो टेस्ट में पता चल जाता है कि कौन सी रगें कमज़ोर हैं या हैं भी कि नहीं। ये दोनों टेस्ट हमारे यहाँ मशीनों पे हो जाते हैं, दस मिनट में हो जाते हैं। अमूमन मरीज़ खौफज़दा हमारे पास आते हैं। तीसरा टेस्ट जो कि उसमें तीन मेजर सिस्टम में के वाले पेज में मैंने बताया हुआ है। तीन मेजर सिस्टम का पेज भी मेरी वेबसाइट sexologist Pakistan dot com पे देखा जा सकता है, फॉर्म वाले उसमें अनवान में जो उसकी हेडिंग है। तो ये रगों का टेस्ट के बारे में बात करते हैं। अमूमन मरीज़ खौफज़दा आते हैं कि जी उनकी रगें मर गई हैं। भाई बग़ैर तहकीक के उन्हें खौफज़दा कर दिया जाता है, रगें मर गई। कौन सी रगें मर गई हैं? बहुत से जब हम टेस्ट करते हैं उनकी रगें तो ठीक निकलती हैं और ये रगों का टेस्ट हो जाता है। उनको यह ये तक नहीं पता बताया जाता कि कौन सी रग मर गई भाई, उसका नाम तो बता दो कौन सी रग मरी है, बस रगें मर गई हैं। रगें खाम खा नहीं मर जाती। ये सिस्टम अल्लाह ताला ने इतना कमज़ोर नहीं बनाया कि खाम खा रगें मर जाएं जवानी में ही, तो अभी शादी होने से पहले ही रगें मर गई, तो ये ऐसा नहीं होता। मैं मैं पहले बता चुका हूँ, मुश्तज़नी के अनुमान से मैं बता चुका हूँ, वो उस वीडियो में जाके देख लें कि मुश्तज़नी से ऐसे कोई नुकसान नहीं होते रगें मरने वगैरह के। और फिर उसमें अगर फिर भी किसी को हो शक हो तो वो शक निकाल लें। साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम के लिए भी मेरे यहाँ काउंसलिंग होती है, pre marriage counselling, after marriage counselling, after failure counselling, फिर comprehensive for whole life counselling. ना मेरी ज़रूरत पड़ेगी ना किसी और डॉक्टर की ज़रूरत पड़ेगी, आप खुद कफील हो जाएंगे, वो काउंसलिंग भी मेरे यहाँ होती है। तो ये बहरहाल हासिल कलाम यह है कि इन तमाम टेस्टों के करवाने का मकसद यह है कि खामखा गैर ज़रूरी तौर पे बग़ैर तशख़ीस किए खामखा दवाएँ ना खाएँ, अपनी जेब का अपनी सेहत का नुकसान से बचें और अपना ख्याल रखें। बहुत शुक्रिया। फिर इंशाअल्लाह अगली वीडियो में मुलाकात होगी। आ, अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पे क्लिक करें, कमेंट्स दें, लाइक करें, शेयर करें। अपना ख्याल रखें। Thank you very much. अल्लाह हाफिज़।